हेलो गैज आपका चेतिलाल फाइनेशल सर्विसेज में फिर से स्वागत है कीप इनिवेश्टिंग कीप ग्रोइंग अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को लाइक और सबस्क्राइब करना ना भूलें जिससे आपको आने वाली नोटिफिकिसंस के बारे में भी पता लगता रहेगा तो देखिए वीडियो के अंदर हम ये डिसकस करने वाले हैं कि ऐसे कौन से शेयर्स हैं जिन्होंने मार्किट के अंदर जब से लिष्ट हुएं यानि कि इतना जो मार्किट कैपिलाइजेशन है वो बिल्कुल खतम हो गया है तो देखिए मैं इससे पहले बताना चाहता हूँ कि देखिए बहुत सारे आईपियो मार्किट के अंदर आते हैं वहीं बहुत सारे IPO ऐसे भी आते हैं मार्केट के अंदर जिनका एक आने से पहले बहुत जबरजस्त बबल क्रियेट कर दिया जाता है और वह बबल इस तरहा से क्रियेट किया जाता है कि अगर आप इसमें trading करते हैं या investing करते हैं तो ये share उपर जाने वाला है बहुत तरह कि जो बाते होते हैं मार्किट के अंदर ऐसी बाते की जाती है और इस तरह का एक बहुत जबरजस्त बबल क्रियेट किया जाता है कि लोग बाग दबाके उस IPO के अंदर पैसा लगाते हैं और फिर उस IPO के अंदर फसके रह जाते हैं यानि कि उनका जो अमाउंट आदा आदा रह जाता है यानि कि 10 लाक रोपया अगर मान के चलो किसी ने लगा रखें कई डीमेट अकाउंट से तो देखिए वो आदा ही अमाउंट रह जाता है और ऐसी कंडिशन में देखिए ना तो वीडियो के अंदर डिसकस करेंगे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें ये वीडियो आपके बहुत काम क्या होने वाला है तो देखिए ये जो IPO हैं पेटेम हुआ नायका हुआ पीबी फिंटेक जोमेटो तो देखि जैसे जैसे जो earning होती है वो miss हो जाती है जो earning के अंदर lows होता है तो उस time पे जब आपका पैसा डूप जाता तो patience टेस्ट की जाती है तो वही इन shares के अंदर हो रहा है कि आप देखिए जिन लोगों ने उपर के levels पे ये share खरीदा हुआ है और इस तरह कि जितनी भी companies है जो न करते हैं या फिर नाइका की बात करते हैं या जो मेटो की बात करते हैं या पीबी फिंटेक की बात करते हैं जिन में लगातार बहुत जबर जस्त गिरावट देखने को मिली और जिनका market capitalization इन चारो companies का 3.58,000,000 करोड रुपीज के आसपास था पहले दिन देखे बहुत वेल्थ थी creator investors की वो बिलकुल dismiss हो चुकी है और बहुत जबर जस्त जो है sell of in shares में देखने को मिली upper high level से और पेटियम की बात करते हैं तो देखे पेटियम के अंदर जो erosion हुआ जो amount dismiss हुआ है खतम हुआ है वो करीबन करीबन 45,597 करोड से लेकर 55,802 करोड रुपीज तक का ह हो चुका है day 1 से और day 1 पे जो market capitalization हुआ था जो 81 इनके पास जो पैसा हुआ था वो करीबन करीबन 11,399 करोड रुपीज के आसपास हुआ था नवंबर 18 को तो देखे बहुत amount जो है eros हो चुका है already और अकर नायका की बात करते हैं तो देखे नायका के अंदर जो amount खतम हो च 29,000 करोड रुपीज के आसपास हो चुका है और इसका जो market capitalization है वो 71,000 करोड रुपीज के आसपास रह गया है जबकि day 1 की बात करते हैं तो देखे day 1 को नवंबर 10 को जो इसका market capitalization बना था वो 1,4,360 करोड रुपै जो अब 71,000 करोड रुपीज के आसपास रह गया है और जो 71,000 करोड रुपीज के आसपास का जो मार्किट कैपिलाइजेशन जो हम बता रहें रह गया था वो उसी टाइम पे था और अब की अगर करंटली बात करते हैं तो वो भी 65,000 करोड रुपीज के आसपास रह गया है तो देखें कितना जो है एकदम से रिवर्स फोल हमने इन चारों शेर्स में देखने को मिला है और पीबी फिंटेक की बात करते हैं तो इसमें भी देखें मार्किट कैपिलाइजेशन बहुत जबरजस्त लोस इन शेर्स में हुआ है और देखें इनका बहुत जबरजस्त एक क्रियेट किया गया था कि बही पोलीसी बजा पीटियम का आई पर आ रहा है जो मैटो यह वो तो देखें स्टार्टिंग में जिन लोगों ने पैसा लगाया वो अभी तक भी अपर के लेवल्स पे जिन लोगों ने खरीदा हुआ है वो अभी तक भी इस शेर के अंदर फसे हुए हैं और अभी हम बताते हैं कि देखे इसका जो भी इसमें कितनी एक स्ट्रेंफ हम कह सकते हैं इन पें बची हुई है अभी भी तो पहले हम बात करते हैं देखे अगर पेटियम का लाज्ट त्रेडिंग शेशन देखते हैं तो उसमें भी 2% के आसपास शेयर के अंदर हो चुका है और इसके देखिए कुछ है अगर हम इसके रिजल्ट्स को उठाके देखते हैं तो देखिए जो टोटल असेट थे कमपनी के मार्च 2020 में एक लाग तीन हजार करोड के थे जो की अगर हम 2021 की बात करते हैं तो 91,000 यानि की देखिए टोटल असेट में भी गरावड देखने को मिली टोटल रिवेन्यू भी घटता हुआ दिखा और प्रोफिट आफटर टेक्स की बात करते हैं तो वो भी यहाँ पर घटता हुआ दिखाई दिया है और अगर हम बात करते हैं नायका की तो देखिए नायका का जो लाश्ट ट्रेडिंग शेर्शन था वहाँ पर शेर प्राइज 1397 यानि देखिए 50 रुपए के असपास शेर गिरा साड़े 4 परसेंट के असपास और देखिए 2437 रुपए 26 नुमंबर को जो इसका हाई था 2437 रुपए वहां से अल्मोस्ट देखिए 1300 रुपए आ चुका है करिबन करिबन 1000 पॉइंट का ये शेर तूट चुका है और फाइनेशल उठा के देखते हैं तो देखिए लगातार कंपनी का यहां पर घठता हुआ दिखाई दिया है और रिवयन्यू भी बढ़ता हुआ दिखाई दिया है कंपटी का जबकि लेकिन प्रफिट आफ्टर टेक्स से मतलब होता है मिंस तो दूसरी बात आती है पीबी फिंटेक तो दिखे पीबी फिंटेक 747 रुपए के आसपास ट्रेड कर रहा है लास्ट ट्रेडिंग सेशन में 2.5% ये शेर टूटा हुआ था और अगर हम इसके देखे टोटल टॉप हाई की बात करते हैं तो 1447 रुपए से लेके 147 रुपए आ चुका है लगबग 400-500 पॉइंट की पॉइंट ये जो शेर है टूट चुका है और अभी भी देखे ग्रावटीन शेर्स के अंदर बरकरार है और पैट की बात करते हैं तो देखे मार्च 2019 में 245 करोड रुपए के प्रोफिट आफ्टर टेक्स पे थी जबकि मार्च 2021 में 619 करोड रुपए के प्रोफिट आफ्टर टेक्स पे आई है कंपनी के लिए ये पॉजिटिव संकेत है बात करते हैं जो मेंटो की तो देखे जो मेंटो एक ऐसी कंपनी है जिसने अपनी एड के उपर बहुत जबरजस्त पैसा खर्च किया है और उसका जो फायदा है अब कंपनी को दिखता भी दिखाई दे रहा है लास्ट ट्रेडिंग सेशन की बात करते है तो 4% के आसपा शेर टूटा हुआ था और 85 रुपए के आसपा से ये करंटली ट्रेड कर रहा है और 160 रुपए से 85 रुपए ये आच चुका है अल्मोस्ट देखे 31% के आसपास का जो है लोस इस शेर के अंदर हो चुका है अपने टोप हाई से और इसके फाइनेशल्स की बात करते हैं तो देखे जो टोटल असेट थे कंपनी के मार्च 2019 में 34,134 करोड रुपीज के थे जो की 87,000 करोड रुपीज के हो गए मार्च 2021 में तो देखे टोटल असेट्स में काफी अच्छी खासी बड़ोतरी यहां पर देखने को मिली है जो मैटो के शेर में वहीं अगर हम इसके टोटल रिवेन्यू की बात करते हैं तो देखे 13,970 करोड रुपीज से 21,184 करोड रुपीज के असपस कंपनी का जो रिवेन्यू वो आता हुआ दिखाई दिया है प्रोफिट आफ्टर टेक्स की बात करते हैं देखे 10,000 का प्रोफिट था मार्च 2019 में फिर 23,000 का हुआ प्रोफिट आफ्टर टेक्स फिर 8,000 का हुआ तो देखे यहां पर प्रोफिट आफ्टर टेक्स में अभी जो है ग्रावड देखने को मिली है और जो कमपनी एक हम कहरे हैं कि लोस में चल रही है यह काफी टाइम से कमपनी तो देखे इन्होंने पहले से अपना जो लोस है वो काफी नेरो किया है और इसी का जो फायदा देखिए आगे आने वाले टाइम में आपको जो मैटो पर दिखेगा भी बाकी बात करते हैं कि इस तरह के जो बबल वाले आईपियो आते हैं उनमें पैसा लगाना चाहिए या नहीं लगाना चाहिए तो देखिए आपको जब भी हमने ये किलियर पहले भी काफी वीडियो बनाई है इस चीज़ के उपर कि जब भी कोई बबल वाला जो आईपियो आता है और बहुती जदा मारकिट के अंदर उसकी जो निूजक सेपरेड कर दी जाती है कि हाँ हाँ इतना बनने वाला इतना बनने वाला तो देखिए अगर मान के चलो आईपियो आईपियो के अंदर पैसा भी लगाते हैं और देखिए जब एक बार तो वो एपर उटता ही उटत अपने 30-40-40% जो है सारे शेयर अपने हाई से तूट चुके हैं तो जितने भी आईपियों आते हैं आप पैसा भी लगाते हैं तो उस आईपियों के अंदर संभल के पैसा लगाएं और पैसा लगाने के बाद जिस दिन लिस्टिंग हो उससे एक दो दिन चार दिन बाद आप आपको वो पैसा निकाल लेना है चाहे आपको कितना भी प्रोफिट हो रहा हो जिससे क्या होगा कि जो आपका प्रिंसिपल अमाउंट है वो भी सेव हो जाएगा और जो आपके पास थोड़ा बहुत 2-4% जो भी प्रोफिट आ रहा है वो भी हो जाएगा बच जाएगा और और आपका जो पैसा है फ्रीज होने से किसी शेयर के अंदर बच जाएगा तो देखे यही पूरी एक study थी और यही IPO के उपर नीती आपको बढाने चाहिए नए IPO के उपर जब भी कोई नए IPO आता है बाकी किसी भी तरह कोई सवाल है आपको इन तीनों shares में से लेके तो आप हमें हमारे comment section में लिख सकते हैं या फिर आप हमारे telegram channel से भी जुड़ सकते हैं जिसका link description box में दिया गया है और अगर channel पे पहली बार visit कर रहे हैं तो channel को like and subscribe जरूर करें जिससे आपको आने वाली notifications के बारे में भी पता लगता रहेगा वीडियो देखने के लिए और हमारे साथ जुड़े रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद